नमस्कार मैं हूँ मुसकान अजमानी स्वागत है आपका प्राइम टीवी में चलिए रुक करते हैं स्वक्त की बड़ी खबरों क्यों रामपुर में आजम खान के द्वारा किये गए विवादित बयान पर पलटवार करते हुए नवाब काजिम अली और्फ नवेद मिया ने भाजपा को खोल कर समर्थन किया है इस दौरान उन्होंने कहा कि आजम खान का प्रत्याशी हारना तै है क्योंकि ये जानते हैं कि ये चंद दिनों के लिए ही जेल से बहार आए हैं और वापस इनको जेल ही जाना है आगे उन्होंने कहा कि मैं भाच्पा के प्रत्याशी घंश्राम लोदी को सपोर्ट करता हूँ धाई साल जब आजम जेल में रहा तो दिमाग समयत उसके तो हर उजार पर जंग लग गया तो उस पे तेल लगाने का काम तो किनरों से याजकल करा रहा है तो किनरों कि किती गिंती है रामपुर में उससे बहतर कौन जाने गा ये साफसी बात है और मैं समझता हूँ कि आजम या उसकी बुड़िया को ये नहीं मालूम कि उसके ओलाद की असली डेट अबर्ट क्या है अगर माबाप कोई नहीं मालूम कि ओलाद की असली डेट और बात बहुत क्या है तो यकीना उसमें कोई ना कोई घुटाला तो होगा कि पहले रामपुर में सिर्फ किला और खासबाग होता तो मैं समझता हूँ या तो यह उस जमाने का उस जमाने की यह ममी होगी जिसे एमबाम करके आज तक जिन्दा रखा गया है किसे माल में उस जमाने में क्या हुआ दूसरी बात जिस स्कूल में जिस कॉलेज में यह खुद पड़ा वो किसके बनाए वेते हैं वो भी तो इमारते हैं सारे स्कूल, कॉलेज़, रामपुर के सेक्रेटेरियट जो आज का चैरी है सारी बिल्दिंग उस जमाने की है तो जूट बोलना कोई इसके लिए मुश्किल नहीं है हर दोई में दी-म और एस-पी ने पुलिस लाइन सोईन्ड जैनती सभागार में पीस कमीटी की बैठक बुलाई इस बैठक में सभी थाना छेत्रों के धर्मगुरू के साथ बैठक कर जनपत में शांती विवस्था बनाए रखने की अपील की गई साथ ही जानकारी भी दी गई कि धार में पोस्ट कर महौल खराब करने वालों पर मुकदमा दर्श करते हुए सक्त कारवाई की जाएगी दोनों अधिकारियों ने बताया कि अराजक्तत्व वालों पर एक्शन निया जाएगा और अराजक्ता फैलाने वालों पर भी कडिक से कड़ी कारवाई की जाएगी कि अगर कोई पुराने कोई एस तरगार के महौल दराने वाले लोग ने उनको चिनर भी किया जा रहा है और अगर नई सुचनाय भी प्राव को की यह हैं उसको भी चनातर करके उनके भी भूखर में भी लिखे जा रहे हैं। रैबरेली के बचरावा थाना छेत्र के कुंदन गंज में जमीनी विवात को लेकर दबंगो ने युवक के घर की दिवार को हथोड़े से तोड़ दिया। जिसका वीडियो क्यामरे में कैदो गया जो अब सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है। वह इस मामले पर पीडित ने पुलिस पर आरोप लगाते हुई कहा कि पुलिस ने दबंगो पर कारवाई करने की बज़ाए उल्टा पीडित युवक पर ही एक्शन ले लिया। जिसके बाद पीडित ने पुलिस अधिक शक्त से न्याय की गुहार लगाई है। कि यह सर हमारे जो है यह 20 साल पहले का मेरे जो बड़े भाई थे वो बटवारा कर गए थे हम लोग उसी में अपना काबिज थे आज यह पोजीशन है कि मेरे बड़े भाई मौके पर नहीं है उनकी मृत्ति हो चुकी है उनके छे बच्चे हैं तो उनका अपनी दुकान कि यह दो साल पहले की घटना है आज जो है मौके पर बारा तारीक को एकदम से रात में हमला बोल दिया सुबह चार पांच बजे का समय था बाहर से जंजीर लगा ली गई हम लोग अंदर लेटे के लेटे रह गए उसके बाद जब हथोड़ों से उसको तोड़ने लगे तो मंडी चौकियालपूर रोड के पास डिजिटल वॉलेंटियर्स के गोश्टी का आयोजन क्या गया जिसमें सभी थानों के कम्प्यूटर्स ऑपरेटर के साथ साथ 20-20 सक्रिय डिजिटल वॉलेंटियर के साथ मीटिंग की गई जिसमें सोशल मीडिया पर भढ़काओ बयान और सोशल मीडिया के जरिये फैल लाने वाले अफ़ाहों के संबंद में जानकारी दी गई और सोशल मीडिया पर जूटी वाइरल हो रही अफ़ाहों को फैल आने से रोकने के लिए इस दोरान पुलिस ने सहीयोग करने की भी लोगों से अपील की सूबे के मुख्या योग्या अदतनात के आदेशा नुसार शांती विवस्था बनाए रखने के लिए बदायों के थाना उस हैथ में भी सीओ उजानी सूबेदर गोपाल और स्डियम दाता गंज दौरा बैठक का आयो जन किया गया जिसमें कजबा उस हैथ समेत आसपास के इलाकों के ग्रामेड भी मौजूद रहे इस दौरान सीयों ने बताया कि अगर किसे भी प्रकार की कोई समस्य आती है तो आप लोग ततकाल हमें या फिर अपने थाना प्रभारी को बता सकते हैं जिससे जन्पद में शांती विवस्था बरकरार रहे अब जिए जिस्थान ने मीटिंग करी है यह जैसा की महौल चल लहा है राज्य में जो यहां के लोकल मौलाना है मौल वी है जी साथ में इस कमेटिंग करी गई है जो भी शासन की मंसा है शासन की तरह सुझी निर्देश निगरत किये गए हैं एल और तीकर के संबन में और जीजिने में धरा 144 लगी है और अने पर्मिशन के लिए जो भी शासन की पिसान निर्देश आ है तो समवन में इनको अवगत कराया गया है कि यह लोग आगामी दमाज जो होने वाली उस समवन में उपनी शानती पूरवक्त थाकायम करें और हमाई तरस पुरी सुरक्षिए गोंड़ा में डीम के अध्यक्षिता में विभाग्य कार्यों और राजस वसूली को लेकर मासिक समीक्षा बेठक हुई बेठक में डीम ने सच्चिव मंडी समीती के साथ समीक्षा कि और बेठक में सिचाई विभाग, मंडी समिती, श्रम विभाग, स्टांप, वाड़े जुकर विभाग, वन विभाग, अवैत कबजा को ले कर भी चर्चा हुई बैटक में जिलाधिकारी ने मिली शिकायतों पर एक्शन लेते हुए उनका समाधान करने की भी बात संबंदित अधिकारियों से कही प्रिशासन तैसील अंतरगत आने वाले बल्लीपुर निवासी रेखा देवी ने न्याय की गुहार लगाते हुए कहा कि कुछ दिन पहले घूरे गड़े की जगा पर कुछ लोगों ने कबजा कर रखा था जिस पर सोबरन ने तैसील प्रिशासन को एक शिकायती पत्र करते हुए तैसील प्रिशासन ने गरीब व्यक्ति द्वारा किये गए अतिक्रमण को खाली कराते हुए कहा कि उसने सरकारी जमीन पर कबजा किया हुआ था जिसके बाद से ही परिवार लगातार जिलादिकारियों के आफिस के चक्कर काच रहा है लेकिन प्रिशासन मौन ब इक्रमण कर दिया गया जिसके बाद से ही पीडित मैला लगातार न्याय की गुहार लगाने के लिए लगातार थैसील के चकर काटते होई नजर आ रही है वहीं अब उसने पीडित पीडिता ने जमीन विवात के निस्तारन की गुहार जिलादिकारी से भी लगाई है इस खबर पर जादा जानकारी के लिए लगना उससे हमारे समवादाता धीरज हमारे साथ जूर चुके हैं दिरज पीडित महिला ने जिला प्रशासन से नियाए की गुहार लगाते होए क्या कुछ अपील की है और क्या कुछ यह पूरा मामला निकल के सामने आ रहा है जिला प्रसासन के उसके बार में जिला प्रसासन से निया की गुहार लगाई है तो कहीं न कहीं जो जिला प्रसासन की लापरवाई राजस की रही है जिला प्रसासन की तो पूरी लापरवाही सामने आ रही है जी बिल्कुल तैसील प्रशासन की तो पूरी लापरवाही सामने आये क्योंकि कई हटे से महिला जो है तैसील प्रशासन के बरावर चक्कर का प्रही ती अगर तैसील प्रशासन सजक होता और महिला की दर्द जो है समस्चा तो कहीं न कहीं से महिला के जो समस्चा ती उसका न या मिल पाएगा या नहीं दीरज आप इस खबर पर नजर लगतार बनाये रखेगा आप भी हमारे साथ आगे जुड़े रहेंगे लखीमपूर खीरी में स्वास भाग की बड़ी लापरवाही उजागर हुई है ताजा मामला निगासन कुत्वाली के पास का है जहां नीजे अस्पताल में इलाज के दौरान महिला की मौत हो गई सिंगाही रोड पर अवैद रूप से चल रहे साई अस्पताल में महिला की इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई वह पीडित पती ने गलत तरीके से इलाज करने का आरोप लगाते हुई कहा कि वो अल्टरसाउंट कराने के लिए पतनी को लेकर अस्पताल आये था लेकिन डौक्टरों ने उसे भरती करते हुए बोता चुड़ा दी वही मामले की भनाक लगते ही स्टेम और स्वाव सुभाग की टीम एक्टिव हुई और फौरन अस्पताल को सील कर दिया साथी पुलिस ने मैला के शाव को कबजे में लेकर अब पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है ताहीं अस्पताल में जो हम लोगों को जानकारी हुई है एक मैला हमारे हाँ कुस्मा नाम की लगभग उम्र 55 साल अस्पताल में 11 बच के 25 मिनट पे लाई गए जो की मृत थी ब्राट डेट आई थी तो उसकी सूचना हमने 11 बच पर पुलिस को दे दी थी उसके पश्चाद उन्होंने SDM साहब को एक पत्र दिया था कि हमारे गलत चिकित्सा होने के कारण महिला की मृत्त हुई है SDM साहब के आदेशा अनुसार हमारी टीम डाक्टर प्रदीप और हमारे अस्पताल के और अनिक रिपचारियों के साथ मैं साइए अस्पताल गया था जहां पर कोई भी मुझे प्राप्त नहीं हुआ सिर्फ महिला जो जिसकी मृत्त हुई है और उसके परिजन और काफी संख्या में तादाद में जनता वहां इस खबर पर जादा जानकारी के लिए लखीम पूर खिरी से हमारे समभा दाता धीरज हमारे साथ जो जो कि है घिरज अगर देखा जाए इस खबर के सामने आने के बाद तो यह साफ तौर पर कहा जाता है कि जन्पत में स्वा शुभाक की बड़ी लापरवाई देखने को म आवीज सात विवागक सामने बराबर आ रही है अगर इस तने पहले स्वात सजयगोंुन ज最高 ता थे सहरे कर सपल्से साथ सात में में वे जख सब्ते कर स delic National School फेल वहाँ पर दलाल्री तरीके जो डाल विज oney आरगे वी जाते हैं। जहां पर प्रॉत ने पर आज तरीके इसे वहां मिभी आगा हूए पर नत्रान कि न्यजिफ कैसे अल Consुça ओर कर दूर किवी है। तो आप पुछाने के लिए नेद खुल गई है तो अस्पताल को तो सील कर दिया है लेकिन क्या अस्पताल का संचालक अभी तक पुलिस की गिरफ्त में आ पाया है? बिल्कुल अभी तक भी जो स्पताल का संचालक है वो पूरी तरिके से फरारें कहीं नेद आपने आपको बचाने के लिए कहीं नेता या कि स्वास्विबाग बड़े अधिकाली से वासला अगर ऐसा नहों तो इससे पहले भी गतनाय हुई है लोग बचते नजर आ रहे हैं ब अधिके से लिए तो आपक द्वारा किया गया तो आखिर इतनी बड़ी लापरवाही फिर क्यों बढ़ती जारी है लाखीमपुर खीरी में बिलकुल जो सास मंसी उनके द्वारा तो बरावर जन्पदों का तवरा किया रहा है लोगों को बताया भी जा रहा है डाक्टों को हिजा रही दिर लकिन लक्षीमपुर के जो सास विवाग है वो लापरवाही है इससे पहले भी कही अस्पतालों में मौत हुई है माहिलग की मौत का जिन्मे दार पिर्पी ऐस हाओं? प्राइवेटस शौतार और सोष्वाग को कौन जिन्मे दारी लेगा माहीला की मौत की? बिल्कुल धन्यवाइद धिरश्टिवारी इस खबर पर हमारे साथ जुड़ने के लिए तमाम जानकारी सांजा करने के लिए मैनपुरी के कोस्मा छेतर में मैनपुरी कुतवाली और घिरोर पुलिस की अंतर राजी चोर गैंक साथ मुटबेड हुई इस दोरान बदमाशों ने पुलिस पर फारिंग किये जिसकी जवाबी कारवाई में पुलिस ने भी फारिंग करते हुए एक लुटेरे को गिरफतार कर लिया जबकि उसके अन्ने दो साथी मौके से फरार हो गए जिसकी जानकारी देते हुए पुलिस लाइन सभागार में आपर पुलिस अधीक शक मदुबन कुमार ने बताया कि वांचीत अपरादियों की गिरफतारी के लिए खुटवाली की टीम गश्ट कर रही थी तब ही कोस्मा चौकी प्रभारी अभिमन्यो मलिक ने जानकारी दी कि कोस्मा से ग्राम नगला दौला जाने वाले मार्ग पर तीन बदमाशों का वो पीछा कर रहे हैं जिसके बाद पुलिस को ये सफलता हाथ लगी और पुलिस ने अंदर राजीय चौर गैंग के एक सदस् चनपत मेनपुरी के ठाना घिरोर और ठाना किस्नी में दो लूट की बरदातें हुई थी एक घटना च्छे तारीक हो ही थी और एक साथ तारीक हो ही थी और मोटर साइचिल सवार तीन लोगों ने घटना एक की थी कि आज ठाना कुदवाली पुलिस द्वारा अपने सब्क्रिता के आदहर पर और सीसे टीवी फुटिज के आदहर पर इस गैंग के एक सदस्स को गरिफतार किया है और इसको गरिफतार करके इससे पूच्चा कर और जो लूट में माल था उसको बरामत किया है कानपूर और प्रियाग राज में हुई हिंसा के बाद बुलन शहर में भी पुलिस की टीम अलर्ट मोड पर अक्टिव है शान्ती और कानून विवस्था बनाए रखने के लिए पुलिस अधिकारियों ने शहर का भ्रमण किया वई भ्रमण करने के साथ पैदल गश्ट करते हुए पुलिस की टीम ने मुक्य बाजार और चौराही का जायजा लिया साथ याम लोगों से शहर में शान्ती विवस्था बनाए रखने के भी अपील की ADG मेरट के साथ जुलादिकारी और SSP इससे दौरान गश्ट किपगश्ट में मौजूद रहे और अंसारी मार्केट जो एरिया है यहाँ का यहाँ पे ब्रमण किया गया यहाँ पे तमाम व्यपारी गण है इन लोगों से भी वार्ता की गए इनकी समस्या सुनी गई और साथी साथ जो अन्य छेतर वासी है उनसे भी वार्ता की गई ऐसी कोई विश्ट तमस्या भी यहाँ पे संग्यान में नहीं आई है इस फ्लैग मार्च का उद्देश जनता में विश्वास जगाना था जो रिस्वांस में मिला है वो भी बहुत पॉजिटिव है और उम्मीद है कि जैसे पिछले दिनों यहाँ पर शांती विश्वास भी उसी तरीके से आगे भी रहेगी यह जनता ने यहाँ का वमें विश्वास भी दिलाया का था कि जनता में विश्वास कायम रहे और कोई भी सिर्फ राय कोई असामाजिक तब अफवा फैला करके भाईचारे को ना तोड़े इसलिए आज मेरट जो पूरा जोन है उसके ADG साहब ही आये थे हम मैं हूँ SSP साहब है पूरी टीम है जैसा कि traditionally हम लोग फ्लैग मार्च फुट पेट्रोलंग में घुमते हैं आज भी हम लोग ने जो सेर के संबीदन सील इलाके उनका ब्रमण किया गया है और उससे ज़्यादा जरूरी था लोगों से बाचीत करना कि कहीं किसी के मन में किसी प्रकार का कोई आसंका तो नहीं है तो वही एक रूटिन एक्सरसाइ बुलन शहर में इंसानियत को शर्मसार कर देने वाला मामला सामने आया जोहां लड़की के पैदा होने पर ससुरार पक्ष के लोग विवाहिता को अस्पताल में छोड़कर फराह हो गए दरसल दिहाज शेतर के गाउं घुमेड़ा की रहने वाली गर्बवती विवाहिता को पती ने जिला अस्पताल में भरती कर आया था लेकिन विवाहिता के बेटी को जर्म देने पर पती समेच ससुरार पक्ष वालों ने उसे स्वीकार करने से इंकार कर दिया और दोनों को छोड़कर सभी लोग अस्पताल से फरार हो गए इसके बाद माई के पक्ष के लोग मा और बच्ची को लेकर अस्पताल से सीधा ससुराल पहुचे लेकिन यहाँ पर ससुराल पक्ष के लोगों ने उनके साथ मारपीट करने शुरू कर दी तो आप देख सकते हैं किस तरह बुलंड शेहर में एक मा की लाचारी की तस्वीरे सामने आई जहां एक बच्ची के पैदा होने पर जो युफ्ती का पती है और जो उसके ससुराल वाले है वो बच्ची समेत बच्ची के मा को अस्पताल में छोड़ कर मौके से फरार हो गई ये खबर 21 सदी में आप सुन रहे हैं जिहां बुलंड शेहर में 21 सदी में एक इंसानित को शर्मसार कर देने वाली खबर सामने आई है जहां एक बच्ची के पैदा होने पर जो युफ्ती है उसका पती और उसके ससुराल वाले उसको अस्पताल में ही छोड़ कर मौके से फरार हो गए है छोड़ के चले रहे हैं कि हम बेटी को एकस्ट नहीं करेंगे इसने भी जरन दी जब इनके घरवालों को ख़बर चली वह आयके इस्पताल के बेटी को लेकिकर ऊसके ससुराल महमदपुर गये अहमदपुर और महां जांके उन्होंने उनके साथ उसके अस्षराल जानोंने उनके फित्ता और भाई के साथ में मार पिट की लड़की के साथ में मार पिट की और घर्चे निकाल दिया फिलाल इस बुलिटिन में इतना ही देश अपने देश के तमाम बड़ी और ताजा तरीन खबरों के लिए आप देखते रहिए प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार